Hello, welcome to all Rahman chemistry academy. आप लोगों का हार्दिक वेलकम करता है। एक्चुअली मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि आज मेरा टॉपिक है वो बेसिकली Resonance in Benzene है, इस पर बात करना चाह रहा हूँ। Benzene के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जैसा कि हम एरोमेटिक की बात करते हैं, एरोमेटिसिटी के बारे में बाद में बात करेंगे, डिटेल और भी स्टडी करना है इसके बारे में। फिलहाल आज मेरा टॉपिक है basically resonance in benzene. Benzene में रेजोनेंस कैसे होता है, पहले हम उसके स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए सिक्स मेंबर्ड रिंग बना हुआ है, carbon one, carbon two, carbon three, carbon four, carbon five, carbon six. इसका फार्मूला सिक्स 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 होता है और हर कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन अटैच दिखाई दे रहा है आपको, एच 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 अटैच किया हुआ है, नंबर कार्बन पे दिया है। पहले हम इसके हाइब्रिडाइजेशन की बात करते हैं। मैं कार्बन वन को एक हाइब्रिडाइजेशन के लिए समझता हूँ, जिस जो हालत कार्बन वन की होगी हाइब्रिडाइजेशन की, वही हालत टू की, थ्री की, फोर की, फाइव की, सिक्स की होगी। तो मैंने कार्बन वन का देखिए यहाँ पे कन्फिगरेशन लिखा। आउटर मोस्ट में शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है, two S one, two S, two P one, two P X, two P one, two P Y one, two P Z one, ये हम वैल्यू लिखते हैं। उसके बाद आगे देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो पहले मैंने हाइड्रोजन से बॉन्डिंग कर दी इसकी। कार्बन हाइड्रोजन के साथ यहाँ पे जाहिर सी बात है सिग्मा बॉन्ड बनेगा। फिर आप इसके पी एक्स ऑर्बिटल में आएंगे, वहाँ कार्बन सिक्स, ये कार्बन सिक्स का इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिया हमने, that is called P X orbital में ओवरलैपिंग। यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड बना, जो सिग्मा बॉन्ड यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, that is S P overlapping हो रहा है यहाँ पे। अब कार्बन टू पे बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पे देखिए, दो तरह के बॉन्ड बन रहे हैं, एक तो बन रहा है सिग्मा, बाकी बन रहे हैं पाई बॉन्ड। तो pi bond side wise overlapping से बनते हैं। तो कार्बन टू के P Y P Y orbital में ओवरलैपिंग होगा तो जाहिर सी बात वहाँ पी और पाई ऑर्बिटल पाई बॉन्ड बनेंगे। बाकी उसके किसी ऑर्बिटल से पी जेड से ओवरलैपिंग होगी, that is always form sigma bond. तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सिग्मा बॉन्ड तीन बन रहे हैं, पाई बॉन्ड एक, तो जाहिर सी बात तीन सिग्मा बॉन्ड कितने ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, तीन ऑर्बिटल में, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस का एक ऑर्बिटल और पी के दो, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन ये शो करेंगे। केकुले ने इसके रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर को समझाने के लिए हाइपोथेटिकल बात की है, कहा कि देखिए ऑर्बिटल ओवरलैपिंग है, जो हमने ये P Y P Z P Y orbital को लिया है, बेसिकली उसको दिखाने की कोशिश की यहाँ पे, that is the pi bond is form, बाकी पी जेड यहाँ सिग्मा बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं। सिमिलरली अगर आप अगला स्ट्रक्चर लें, कार्बन टू, अगर हम टू थ्री फोर ये ऑर्बिटल देखिए खाली सबके बराबर ब्लैंक हैं, सेम एज यही काम टू कर सकता है, थ्री के साथ साइड वाइज ओवरलैपिंग कर सकता है, फोर फाइव के साथ कर सकता है और वन सिक्स के साथ कर सकता है, तो उससे क्या पाई बॉन्ड नहीं बन सकता। तो यहाँ देख रहे हैं पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग दिखा रहे हैं वो। इट इज़ प्योरली हाइपोथेटिकल है, इसका कोई रियल एग्जिस्टेंस हमें आज तक कोई एक्सपेरिमेंटल एविडेंस से थोड़ा बहुत प्रूफ किया है, प्रूफ कैसे मिला उसके बारे में डिटेल स्टडी करेंगे। क्योंकि उन्होंने कहा because reason क्या है, इसका बॉन्ड कभी फिक्स नहीं होता, ये बॉन्ड रेगुलर घूमते रहते हैं, इसी को यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अगला टॉपिक देखिए, इसका हाइब्रिड स्ट्रक्चर इस तरह से बनाते हैं, मतलब बताना चाह रहे हैं कि इसके पाई बॉन्ड कोई फिक्स नहीं है, हर ऑर्बिटल में घूमते रहते हैं। इसको अल्टीमेटली हम सर्किल के फॉर्म में कहते हैं, बिकॉज इलेक्ट्रॉन कहता है कि सराउंडिंग घूमता रहता है। It is also termed as a ring current के नाम से जानते हैं। These are the real hybrid structure of benzene. इसलिए अक्सर benzene में आप पाएंगे बीच में सर्किल होता है, सर्किल बेसिकली इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट को बताता है।
अब रहा सवाल ये प्रूफ कैसे मिलता है कि ये वाकई में रेजोनेटिंग बनाते हैं। पहला एविडेंस देखिए, कार्बन सिंगल बॉन्ड 1.54 एंगस्ट्रम। अगर मान लीजिए यहाँ पे कार्बन सिंगल बॉन्ड बनता है, जैसे वन टू बॉन्ड को देखें आप, थ्री फोर बॉन्ड को देखें आप, फाइव सिक्स बॉन्ड को, इसका बॉन्ड लेंथ क्या होगा 1.54 एंगस्ट्रम, डबल बॉन्ड का बॉन्ड 1.34, ट्रिपल बॉन्ड का 1.18 एंगस्ट्रम होता है। बट अगर हम benzene में आके देखें तो इसका अजीब गरीब बॉन्ड, इसका बॉन्ड ऑर्डर, ऑर्डर जो बॉन्ड एंगल जो बॉन्ड लेंथ जो आता है 1.39 आता है। क्योंकि अगर हम देखें सिंगल बॉन्ड तो 1.44 अलग होना चाहिए था, डबल बॉन्ड के लिए 1.34, ट्रिपल बॉन्ड की ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन ये जब आइडेंटिकल टाइप के सेम टाइप के बॉन्ड बना रहे हैं, आखिर के पीछे रीज़न क्या है उसको जानने की कोशिश करते हैं। हम जानते हैं ऑल सिक्स का बॉन्ड लेंथ अगर आइडेंटिकल होता है तो ऐसा बनना चाहिए था, 1.54 नहीं बन पाया। इसका बॉन्ड ऑर्डर तकरीबन 1.5 के राउंड अगर आना चाहिए था। अगर हम रेजोनेंस के हिसाब से भी चले तो उसका एवरेज बॉन्ड लेंथ अगर निकालना चाहे तो number of resonant structure divide by number of bond से करते हैं, निकालते हैं तो 1.5 के करीब आना चाहिए। बट क्या आ रहा है 1.39 एंगस्ट्रॉम, उससे भी छोटा आ रहा है। इसी कंडीशन में दिखा रहा है कि अगर हम बॉन्ड लेंथ की बात करें, एवरेज बॉन्ड लेंथ की, तो अल्केन के अंदर 1.54, benzene के अंदर 1.39, अल्कीन के अंदर 1.34, अल्काइन के अंदर सबसे कम नजर आ रहा है आपको, देखिए 1.18 एंगस्ट्रॉम। sp2 hybridization allyl ion होते हैं, इसका भी sp2 hybridization होता है। देखिए यहाँ पे नेगेटिव चार्ज पे डबल बॉन्ड है, ये थोड़ा समझाने के लिए बात कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए रीज़न क्या है, ये बॉन्ड की शिफ्टिंग होती रहती है, इसलिए यहाँ पे हम इसको, इसके हाइब्रिडाइजेशन को हम sp3 के बजाय sp2, वरना sp3 लेना चाहिए था। यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड, दो सिंगल बॉन्ड, एक तीसरा सिंगल बॉन्ड, एक lone pair electron, sp2 होना चाहिए। बट रेजोनेटिंग की वजह से क्या होता है, ये sp2 हो जाता है। अब यहाँ पे एक बात कही जाती है कि जिस कंपाउंड का मोर हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन हो, हाइड्रोजनेशन का मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन करता है, उसकी रिएक्टिविटी उस कंपाउंड की बहुत ज़्यादा होती है और उसकी स्टेबिलिटी बहुत कम होती है। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो समझ में आता है कैसे, अगर मान लीजिए सारे बॉन्ड लेंथ इसके डबल बॉन्ड या सिंगल बॉन्ड को फॉलो करते, तो यहाँ पे क्या किया इसने H2, हमने साइक्लोहेक्सेन लिया, उसमें H2 gas पास कराया, ये डबल बॉन्ड टूटा, दोनों जुड़ गए, जुड़ने के बाद 28.8 किलो कैलोरी तकरीबन ये एनर्जी रिलीज़ करता है, प्लस करके यहाँ लेकर रिलीज़ करता है, क्योंकि डबल बॉन्ड टूटा है, डबल बॉन्ड की एनर्जी हम सब जानते हैं ज़्यादा होती है as compare to single bond. Double bond खत्म होगा इसलिए एनर्जी रिलीज़ कर रहा है। तो हम सोचते हैं कि अगर तीन डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो तीन थ्री टू इतनी एनर्जी रिलीज़ करनी चाहिए, बट प्रैक्टिकली जब देखा गया तो मालूम चलता है कि इसकी एनर्जी जब हम अप्लाई करते हैं तो 50.4 किलो कैलोरी पर मोल, ये बेसिकली सीबीएसई के बुक्स कुछ अदर बुक्स कहती है, एनसीईआरटी कहती है minus forty nine point eight kilo calorie per mole energy release करता है। अब सवाल उठता है कि अगर ये तीनों डबल बॉन्ड फिक्स होते हैं अपनी जगह पे तो 86.4 आना चाहिए, तो आ कितना रहा है 50.4, घट गया, आखिर वो एनर्जी गई कहाँ? इसी के बारे में कहता है कि वो एनर्जी कहलाती है, जो डिफरेंस निकालेंगे आप 86.4 से आप 50 के डिफरेंस निकालेंगे 36.4, 36 के करीब किलो का डिफरेंस आएगा। तो कहता है ये एनर्जी कहाँ गई आखिर, एनर्जी या तो 86.4 आना चाहिए, ये 50 क्यों आ रहा है? इसी को जस्टिफाई करने के लिए कहा कि जो एनर्जी यहाँ पे नज़र नहीं आ रही वो एनर्जी बेसिकली बॉन्ड के रेजोनेट मतलब घुमाने में वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, जिसकी वजह से हम उसे कहते हैं that is called resonance energy. यहाँ पे देखिए definition, energy release when the one mole of most stable resonating structure converted to the hybrid structure, जो कन्वर्जन होता है उसका इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग की वजह से, उसी को कहते हैं हम रेजोनेंस एनर्जी कहते हैं। आखिर वो एनर्जी कहाँ कंट्रीब्यूट हो रही है, वो बेसिकली बॉन्ड को घुमाने कंडीशन वो एनर्जी रिलीज कर रहा है।
तो इसी तरह से हम यहाँ पे अनसेचुरेशन डबल बॉन्ड की बात करते हैं। दूसरी बात है कि जनरली जो डबल बॉन्ड प्रॉपर्टी शो करते हैं, अगर डबल बॉन्ड सिर्फ फिक्स होता तो वो प्रॉपर्टीज benzene नहीं शो करता। इसके पीछे कि अगर हम ब्रोमीन वाटर के साथ बेयर्स रिएक्शन कराएंगे तो वो रिएक्शन करना चाहिए, डबल बॉन्ड की, के, के टेस्ट के लिए हम करते हैं। बट benzene के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जब benzene का हम अनसेचुरेशन टेस्ट करते हैं डबल बॉन्ड के साथ B R two plus Baeyer's reagent के साथ B R two plus S two या one percent cold alkaline bromine water या बेयर्स रिएजेंट, इन दोनों का रिएजेंट का इस्तेमाल करते हैं कि डबल बॉन्ड इसके अंदर प्रेजेंट है या नहीं। तो benzene इनमें से कोई भी टेस्ट देता नहीं। इसका मतलब जाहिर सी बात है डबल बॉन्ड तोड़ना बहुत मुश्किल है, बहुत स्टेबलाइज हो चुका है। और वो double bond normal double bond या ट्रिपल बॉन्ड से थोड़ा डिफरेंट है या वो एग्जिस्टेंस नहीं शो कर रहा है। तो benzene actually does not have any double bond, ये एविडेंस हमें इस रिएक्शन से मिलता है। वरना अगर हम सिंपल अल्कीन को अगर ब्रोमीन वाटर से रिएक्शन कराते हैं तो हमें क्या होता है कि ब्रोमीन पे एक तरफ OH, एक तरफ Br और डबल बॉन्ड टूट जाता है, इट बिकम कलरलेस। ये बेसिकली अनसेचुरेशन मतलब डबल बॉन्ड का टेस्ट कहलाता है। ब्रोमीन से रिएक्शन कराया, कोई रिएक्शन नहीं हुआ। अब जो कहता है कि आखिर तो वो रिएक्शन क्यों नहीं कर रहा है, इसका मतलब डबल बॉन्ड का एग्जिस्टेंस नहीं है। फिर इसी प्रॉपर्टीज़ को देखते हुए इसका मतलब साबित होता है कि इलेक्ट्रॉन वहाँ फ्री नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन डिक्लाउड घूम रहे हैं और वो प्लेन benzene के अंदर क्या रोटेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक प्रॉब्लम और आती है कि benzene न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं शो करता, बिकॉज उसके पास पहले से इलेक्ट्रॉन क्लाउड नेगेटिव है। जब कोई न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा तो प्रॉब्लम ये आएगी कि वो न्यूक्लियोफाइल को आने नहीं देगा। रीज़न क्या है, उसका डबल बॉन्ड इतना स्टेबल होता है रेजोनेटिंग की वजह से कि उस बॉन्ड को ये न्यूक्लियोफाइल ब्रेक नहीं कर पाता, बिकॉज स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होता है। यही काम अगर हम कोई इलेक्ट्रोफाइल लेते तो आसानी से वो अटैक करता है। इसका मतलब benzene के पास नेगेटिव क्लाउड बहुत ज़्यादा है पाई इलेक्ट्रॉन का, जिसकी वजह से वहाँ पे वो सी एल प्लस यहाँ से सिर्फ एच प्लस को, डबल बॉन्ड को नहीं तोड़ पा रहा है, रिएक्शन के दौरान तोड़ता है मैकेनिज्म के अंदर, बट वो सिंपल benzene के एच प्लस आयन को रिप्लेस करता है और टेक दैट प्लेस, बाकी डबल बॉन्ड जो इनका है वैसे का वैसा प्रेजेंट होता है। इसी की वजह से हम कहते हैं कि benzene can easily undergoes electrophilic, ऐसी का मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। दूसरी बात, जितनी डेंसिटी ज़्यादा होगी benzene की उतनी ज़्यादा उसकी रिएक्टिविटी होगी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के रिएक्शन के लिए। इसलिए कहा था कि benzene इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा स्टेबलाइज होता है, रिएक्शन करना चाहता है बिकॉज उसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करने के लिए आसानी से वो मौका देता है। सेम एज अगर हम benzene के न्यूक्लियोफाइल की बात करें तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, can not react with nucleophile, क्योंकि इसके सारे स्ट्रक्चर काफ़ी प्लेनर होते हैं, इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, ये डबल बॉन्ड को ब्रेक नहीं कर पाते। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि benzene आखिर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्यों शो करता है या रिएक्टिविटी कहाँ ज़्यादा होती है। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है, वरना इस मैकेनिज्म को नहीं समझेंगे इस चीज़ों को तो आप benzene की रिएक्टिविटी को नहीं समझ पाएँ। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks a lot to watching my videos. Thank you very much.